हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अड़सठवीं बीपीएससी पीटी एग्जाम होने के बाद अब काफ़ी ज़ोर शोर से चर्चा चल रही है उनसठवीं बीपीएससी का। तो आज हम लोग इस वीडियो में पूरे विस्तार से चर्चा करने वाले हैं कि उनसठवीं बीपीएससी का नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा, एग्ज़ाम डेट क्या है, इसमें क्या परिवर्तन किए जा रहे हैं, क्या कुछ नया होने जा रहा है, इसके लिए जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या हो रहने वाला है और सिलेबस हमारा क्या रहने वाला है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग 69 bpsc notification की बात कर लेते हैं, फिर एग्जाम डेट की बात करेंगे, उसके बाद फिर चेंजेज की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग नोटिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो देखिए, नोटिफिकेशन आपका संभावित है और ये संभावित है मई जून तक, ठीक है। अर्थात सिक्सटी एट bpsc का जो मेंस एग्ज़ाम है, सिक्सटी एट bpsc का मेंस एग्ज़ाम जब शुरू हो जाएगा उसके जस्ट बाद इसका नोटिफिकेशन आएगा और एग्ज़ाम आपका 30 सितंबर को निर्धारित है। मतलब एग्ज़ाम डेट आपको मालूम हो गया है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है अनुमानित है, ऐसा कुछ अभी फिक्स नहीं है कि कितने पोस्ट आएंगे, लेकिन ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि 700 प्लस इसके पदों की संख्या रहने वाली है। और इसका जो परिवर्तन सबसे बड़ा चीज़ देखने को मिला है, जैसा कि बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने बताया था कि अब जो है बीपीएससी के एक नेचर के एग्ज़ाम जो होंगे वो कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के अंतर्गत ही होंगे, चाहे वो सीडीपीओ ऑडिटर का एग्ज़ाम हो या फिर इससे संबंधित या इससे समान नेचर के जो भी एग्ज़ाम्स होंगे अब एक साथ होंगे। तो इससे इससे एक फ़ायदा यह है कि अब बार बार पीटी देने का जो समस्या है वो अब समाप्त हो जाएगा और साथ साथ यह भी इसमें एक सबसे बड़ी खासियत यह भी हो जाएगी कि नंबर ऑफ पोस्ट बढ़ जाएंगे, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट बढ़ जाएंगे तो डेफिनेट रूप से है कि नंबर ऑफ रिजल्ट भी बढ़ जाएंगे, रिजल्ट भी बढ़ेंगे, तो इससे स्टूडेंट्स को फ़ायदा होगा, कट ऑफ थोड़ा लो जाएगा, ठीक है, इससे स्टूडेंट को ही फ़ायदा होने वाला है। दूसरी बात, अब हम लोग बात कर लेते हैं चेंजेस की। तो चेंजेस क्या है? सबसे बड़ा चेंजेस हो गया कि कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो रही है, जो एक नेचर के एग्जाम होंगे। 69th bpsc से आपका ई ऑप्शन समाप्त होने जा रहा है, ठीक है। ई ऑप्शन जो है वो ई ऑप्शन अब समाप्त हो जाएगा और साथ साथ निगेटिव मार्किंग का जो प्रक्रिया है वो लागू रहेगा, जो अड़सठवीं बीपीएससी में आप लोग देखिए ही हैं, निगेटिव मार्किंग का जो प्रक्रिया है वो लागू रहेगा। लेकिन एक समस्या जो है वो हट जाएगा और वो है ई ऑप्शन। जो ई ऑप्शन लोगों को काफ़ी परेशान करता था और इसके कारण कई सारे स्टूडेंट के रिजल्ट नहीं हो पाते थे, ठीक है। तो अब इस ऑप्शन को ही हटा दिया गया, चूँकि आपने देखा है कि किस तरह से अड़सठवीं बीपीएससी में ई ऑप्शन के अंतर्गत ऑप्शन सभी जो थे वो काफ़ी परेशान किए हैं लोगों को। लेकिन एक परिवर्तन और देखने को मिलेगा और वो है क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड, ठीक है। क्वेश्चन का स्टैंडर्ड जो होगा वो अब आपके यूपीएससी लेवल के स्टैंडर्ड होगा, मतलब जो लोग लुसेंट से तैयारी करते हैं वो भूल जाएं कि अब उनका रिजल्ट होने जा रहा है। तो ये सभी चेंजेज किया गया है जो एक स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन को बनाता है, स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन को स्टैंडर्ड लेवल पर लेके जा रहा है। उसके बाद देखेंगे आप लोग कि एग्ज़ाम पैटर्न में भी परिवर्तन किए गए हैं। एग्ज़ाम पैटर्न में खासकर मेंस एग्ज़ाम में पैटर्न में काफ़ी चेंजेस किए गए हैं। पीटी एग्ज़ाम जैसे के तैसे हैं, पीटी एग्ज़ाम में कुछ चेंजेस नहीं किए गए हैं, लेकिन मेंस एग्ज़ाम में बहुत बड़ी चेंजेस की गई हैं। उनके प्रश्न पूछने के तरीके में भी चेंजेस हुए हैं। और सबसे पहली बात है कि इससे संबंधित वीडियो भी अपलोड किया गया हुआ है। तो पीटी आप, आपका जो एग्ज़ाम है वो तीन चरण में होता है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार, मतलब पीटी मेंस और इंटरव्यू। पीटी में आपके जो भी होगा वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, डेढ़ सौ नंबर के, दो घंटे का समय दिया जाता है। लिखित परीक्षा की बात कर लें, मतलब मेंस एग्जाम 900 मार्क्स के होंगे, तीन घंटे के एक पेपर होते हैं और आपका जो इंटरव्यू होता है वो 120 मार्क्स के होता है। मतलब कुल आप देखेंगे तो 900 और 120, 1020 नंबर पर आपका रिजल्ट जो फाइनल कटअप होता है, जो आपका मेरिट लिस्ट बनता है वो होता है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ पीटी एग्ज़ाम को लेकर के है। पीटी एग्ज़ाम में आपका जो महत्वपूर्ण बिंदु है उसको देख लीजिए कि प्रत्येक प्रश्न जो होगा वो एक नंबर का होता है और एक आपको नई निगेटिव मार्किंग की भी व्यवस्था है जीरो पॉइंट टू फाइव की, जो अड़सठवीं से लागू हुआ है। और ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है। ई ऑप्शन अब समाप्त होने जा रहा है, चेंजेस में मैंने बताया था आपको। और उनसठवीं यूपीएससी के लिए मेंस का जो पैटर्न होगा वही होगा जो अभी आप अड़सठवीं यूपीएससी में देख रहे हैं मेंस का पैटर्न। तो मेंस के पैटर्न में सामान्य हिंदी होता है पहला पेपर जो 100 मार्क्स का होता है, जो आपको क्वालिफाइंग नेचर का होता है, 30 मार्क्स लाना अनिवार्य होता है। वहीं सामान्य अध्ययन 300 अंक का होता है, सामान्य अध्ययन द्वितीय पेपर भी 300 अंक का होता है और एक नया पेपर आ गया है निबंध का जो 300 अंक का होता है। ठीक है, मतलब अब जो है ऑप्शनल पेपर का कहानी खत्म हो गया। ऑप्शनल पेपर सिर्फ आपको क्वालिफाइंग करना है उसमें, और ऑप्शनल पेपर का लेवल भी यूपीएससी लेवल का होगा। और जो भी आप देखेंगे कि प्रश्न पूछने के तरीके में भी हम चर्चा करेंगे आपको कि उससे संबंधित भी वीडियो हालांकि ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, आप देख सकते हैं उस वीडियो को। लेकिन ये ऑप्शनल पेपर जो 300 अंक के होंगे, जो 100 प्रश्न होंगे और यूपीएससी स्तर के होंगे, जिसमें आपको 40% मार्क्स लाना अनिवार्य है, मतलब जो अहर्क मार्क निर्धारित किया गया है वो लाना अनिवार्य है। ठीक है, जहाँ तक प्रश्नों की प्रकृति है तो सबसे पहले हम लोग जीएस पेपर की बात कर लेते हैं। तो जीएस पेपर जो होगा उसका पहला प्रश्न जो होगा वो अनिवार्य होगा, ठीक है, अनिवार्य होगा। और दूसरे जो क्वेश्चन से आपको ऑप्शन मिलेंगे ए और बी करके, इसमें से आप या तो ए का जवाब दीजिए या बी का जवाब दीजिए, कोई एक का जवाब देना है। तो ये स्टूडेंट के लिए भी अच्छे होगा। हालांकि पहला जो अनिवार्य कर दिया गया है वो थोड़ा सा टफ हो सकता है, ठीक है। तो पहला अनिवार्य है, उसके बाद दूसरा से आपको ऑप्शन मिल जाता है। जीएस पेपर में ये पैटर्न लागू किया गया है। जीएस पेपर का प्रश्न भी आपको यूपीएससी लेवल का ही पूछा जाएगा। निबंध की बात कर ले तो निबंध में तीन खंड बनाया गया है, ए, बी और सी। तीन, पहला खंड जो होगा वो भारतीय भारत के से संबंधित होगा और भारत के आपको यहाँ के जो भी लोकोक्तियाँ हैं, भारत में जो भी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, यहाँ के लोकतांत्रिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, इन सभी से जुड़ा हुआ प्रश्न जो आप यूपीएससी में देखते हैं उस तरह के प्रश्न आएंगे जो हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। दूसरा पेपर जो होगा वो आपको इंटरनेशनल रिलेशन और इंटरनेशनल संगठन से जुड़ा हुआ होगा, इंटरनेशनल सामाजिक तत्व से और इंटरनेशनल रिलेशन से जुड़ा हुआ होगा, यह भी सौ मार्क्स का होगा। और तीसरा जो प्रश्न होगा वो बिहार पर डिपेंड होगा, बिहार से जुड़ा हुआ होगा, बिहार के सामाजिक मुद्दों से लेकर के बिहार की लोकोक्तियाँ वगैरह से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से ये एग्जाम पैटर्न है जो आपने देखा है। और आप अगर आप अड़सठवीं बीपीएससी में अच्छा नहीं कर पाए हैं तो मैं कहूँगा कि अभी से 69th bpsc का मेंस की तैयारी आप करना शुरू कर दें, क्योंकि मेंस में आपको कम समय दिया जाएगा, ठीक है। और जैसे ही इसकी वैकेंसी आ जाएगी फिर आप पीटी का मेंस की तैयारी शुरू कर देंगे या फिर कंप्लीटली पीटी की तैयारी करेंगे, तो ये आपके लिए बेहतर हो जाएगा। अच्छा ऑप्शन है, अभी से शुरू कर दें तभी जाके आपका रिजल्ट सुनिश्चित हो पाएगा। तो दोस्तों हमें पूरी उम्मीद है कि सारे तथ्य आप अच्छे तरह समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और साथ साथ चाहते हैं कि इस तरह के आर्टिकल आप पढ़ें या फिर करंट अफेयर्स आप रेगुलरली बेसिस पे डाउनलोड करें तो आप हमारे website W W dot G S aajtak dot in पर आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। इस पर आपको करंट अफेयर्स से लेकर के बहुत सारे आर्टिकल जो आपके एग्जामिनेशन से जुड़े हुए हैं वो सभी आपको यहाँ मिलते रहेंगे, एग्जामिनेशन से जुड़े हुए अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ साथ आपको यहाँ पे जॉब से रिलेटेड भी अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।